ठीक है तो वाइट स्क्रीन दिख रहा है। तो आज हम लोग क्या देखने वाले हैं? आज हम लोग देखने वाले हैं 3 phase transformer का कंस्ट्रक्शन, क्योंकि हमको कंस्ट्रक्शन ही देखना है, बाकी सब कुछ सेम है। ये भी थ्री म्यूचुअल इंडक्टेंस में का काम करता है, सब कुछ सेम है। तो 3 phase transformer देखेंगे तो जैसा आपको बताया था 3 फेज मतलब यहाँ पे क्या होंगे, तीन फेज होंगे, है ना। एक आपका आर फेज होगा, दूसरा आपका वाई फेज होगा, तीसरा आपका बी फेज होगा। तो आपके घर के पास आसपास में जो भी transformer देखते हो, सारे transformer आपका क्या होते हैं, 3 phase transformer होते हैं, ठीक है। तो 3 phase transformer बनता कैसा है, तो एक तो एक आइडिया ये है कि आप 3 phase transformer, तीन सिंगल phase transformer, अभी तक जो भी transformer आप पढ़े हो, ठीक है, अभी तक जितने भी transformer आप पढ़े हो वो सब आपके क्या है, सिंगल phase transformer है, है ना, सिंगल phase transformer है। तो आप क्या कर सकते हो, तीन अलग अलग सिंगल phase transformers को मिला के आप एक 3 phase transformer बना सकते हो, है ना। तो एक तीन अलग अलग सिंगल phase transformers लेके, यहाँ पे एक transformer, दूसरा transformer और तीसरा transformer, इस ठीक है, ऐसा तीन अलग अलग transformer लो, तीन अलग अलग transformer लेके तीनों को यूज़ करके हम एक एक transformer को एक एक फेज के लिए यूज़ करके एक 3 phase bank, इसको क्या बोलते हैं, इसको 3 phase transformer नहीं बोलते, इसको बोलते हैं 3 phase bank. बैंक मतलब क्या होता है, जैसा कि सबके पैसा एक जगह रहता है उसको हम बैंक बोलते हैं ना। तो 3 phase bank मतलब क्या होता है, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, हमको 3 phase supply चाहिए, तो हम लोग अपना 3 phase supply के लिए क्या कर रहे हैं, हम, हम अभी तक तो हम लोग सिर्फ सिंगल phase transformer जानते हैं, तो मैं क्या कर रहा हूँ, तीन अलग अलग सिंगल phase transformer ले रहा हूँ। एक पे वाई आर फेज कनेक्ट करूँगा, दूसरे में दूसरे को वाई फेज के लिए, तीसरे को बी फेज के लिए इस्तेमाल करूँगा, तो मेरा क्या बनेगा, एक 3 phase transformer बनेगा, ठीक है। तो इसको 3 phase bank बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसा भी हम लोग एक 3 phase सप्लाई कर सकते हैं transformer यूज़ करके। लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम होता है कि आपको तीन अलग अलग transformer लेना पड़ेगा। तो अगर इस, इससे हमारा क्या होगा, टोटल कॉस्ट क्या हो जाएगा, टोटल कॉस्ट बढ़ जाएगा। उसके बाद इससे हमारा क्या होगा, दो आ, तीन ट्रांसफार्मर्स यूज़ कर रहे हैं तो जो स्पेस लेगा, मतलब ये तीनों ट्रांसफार्मर्स मिलके जो जगह लेगा वो भी क्या होगा, ज़्यादा जगह लेगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, थ्री सिंगल phase transformers को यूज़ करके 3 phase supply नहीं प्रोवाइड करते। इसकी जगह हम लोग क्या करते हैं, एक नया transformer बनाएँगे जिस जो हमारा एक ही बार तीन फेज, तीन फेज का एक transformer बनाएँगे। तो उसी transformer को हम लोग क्या बोलते हैं, 3 phase transformer बोलते हैं, ठीक है। तो अभी तक कहानी समझ में आया, मतलब 3 फेज मतलब क्या होता है, तीन फेज होते हैं। जैसा सिंगल फेज में क्या होता है, एक फेज होता है और एक न्यूट्रल होता है ना। लेकिन 3 फेज में क्या होगा, तीन फेज होंगे और एक न्यूट्रल होगा। तो तीनों फेज को अलग अलग डिस्टिंग्विश करने के लिए एक को आर फेज बोलते हैं, दूसरे को वाई फेज बोलते हैं, तीसरे को ती, बी फ़ेज़ बोलते हैं, और जो बाकी चौथा है वो तो न्यूट्रल ही होगा, ठीक है। तो हम लोग जब हम लोग को थ्री ऐसा 3 फ़ेज़ सप्लाई को, मान लो मेरे पास 3 फ़ेज़ सप्लाई है, तो ऐसा 3 फ़ेज़ सप्लाई को मुझे स्टेप अप करना है या ऐसा एक 3 फ़ेज़ सप्लाई को मुझे स्टेप डाउन करना है, तो ऐसा सप्लाई को स्टेप अप या स्टेप डाउन करने के लिए हम ऐसा तीन अलग अलग सिंगल फ़ेज़ ट्रांसफार्मर्स लेके एक पे आर फेज, दूसरे में वाई फेज, तीसरे में बी फेज दे के हम लोग कर सकते हैं। लेकिन इससे हमारा कॉस्ट बढ़ जाएगा और जो जगह लेगा वो भी ये ज़्यादा जगह लेंगे। तो इसको ओवरकम करने के लिए हम लोग एक ही transformer बनाएंगे जो 3 फ़ेज़ सप्लाई को स्टेप अप या स्टेप डाउन कर सकता है। तो वैसा transformer को हम लोग क्या बोलते हैं, 3 फ़ेज़ transformer बोलते हैं, ठीक है। तो क्लियर है ये, क्लियर है? कोई नेटवर्क, कोई नेटवर्क इश्यू
Yes sir.
Yes sir.
नहीं है, आवाज़ भी क्लियर जा रहा है, तो I think ये क्लियर है। सिर्फ एक इंट्रोडक्शन है 3 फ़ेज़ transformer के लिए। तो अब 3 फ़ेज़ transformer, क्योंकि सिंगल फ़ेज़ transformer यूज़ कर सकते हो, क्योंकि कुछ लोग बोलेंगे कि सर तीन सिंगल फ़ेज़ यूज़ कर सकता हूँ ना, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक एक transformer खरीद के तीनों को मिला के इसे यूज़ कर रहे हो तो तीनों का अलग अलग कॉस्ट मिलाओगे तो एक सिंगल एक 3 फ़ेज़ transformer जितने का दाम का आएगा उससे ज़्यादा दाम का तीनों transformer मिल के आएंगे। और एक सिंगल एक एक 3 फ़ेज़ transformer कितना जगह लेगा उससे ज़्यादा जगह तीन सिंगल फ़ेज़ transformer मिल के लेंगे। तो इसकी वजह से हम लोग थ्री सिंगल फ़ेज़ ट्रांसफार्मर्स को ना यूज़ करके एक ही 3 फ़ेज़ transformer यूज़ करेंगे। और आज हम लोगों को देख क्या देखना है, उस 3 फ़ेज़ transformer का कंस्ट्रक्शन देखना है। तो जैसे आपको पिछली क्लास में भी जब आपको सिंगल फ़ेज़ transformer का कंस्ट्रक्शन बता रहा था तो आपको भी एक बताया था कि मेन जो होता है transformer में वो होता है core और दूसरा होता है वाइंडिंग, है ना। ये सब एडजस्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। जिसको नोट्स लिखना है आराम से यूट्यूब का वीडियो मिलेगा तब लिख लेना, ठीक है। तो कोई भी transformer का अगर आप कंस्ट्रक्शन देखोगे, ठीक है, अगर आप transformer का कंस्ट्रक्शन देखोगे तो कंस्ट्रक्शन में दो मेन पार्ट्स होते हैं। जैसा मैं आपको सिंगल फ़ेज़ transformer के समय भी बताया था, एक होता है core, दूसरा होता है वाइंडिंग, है ना। बाकी जो चीज़ें थे टैंक, ऑयल, हाँ रिले जो बताया था वो बुचहोल रिले, बाकी जितने भी है वो सब इसमें भी सेम है। वो भी वहाँ पे जो काम कर रहे हैं यहाँ पे भी यही काम करते हैं। वहाँ पे जो टैंक है यहाँ पे भी सेम टैंक होगा, लेकिन यहाँ पे टैंक का साइज थोड़ा बड़ा होगा। ऑयल वहाँ पे जो transformer ऑयल यूज़ कर रहे हैं वही transformer यहाँ पे भी यूज़ करेंगे। वहाँ पे ऑयल जो काम कर रहा है यहाँ पे भी ऑयल वही काम करेगा। रिले भी वहाँ पे जो काम कर रहा है वही काम करेगा। रेडिएटर्स भी वहाँ पे जो काम कर रहे हैं वही काम करेंगे। सब कुछ सेम होंगे आपका सिंगल फ़ेज़ और 3 फ़ेज़ में। सिर्फ डिफरेंस कहाँ पे आएगा, 3 फ़ेज़ transformer का जो core होगा और 3 फ़ेज़ transformer का वाइंडिंग जो होंगे, वाइंडिंग नहीं, वाइंडिंग का जो कनेक्शन, वाइंडिंग तो आपका जो होता है वो आपका कॉपर का होगा या आपका एल्यूमिनियम का ही होगा, वाइंडिंग में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। फर्क कहाँ आता है, core में मेन डिफरेंस आता है वाइंडिंग में वाइंडिंग तो कॉपर एल्यूमिनियम का ही होगा, लेकिन ये वाइंडिंग का कनेक्शन जो होता है उसमें थोड़ा डिफरेंस आता है, ठीक है। तो आज आप लोगों को construction of 3 phase transformer में आप लोगों को सिर्फ यही देखना है, 3 phase transformer का core कैसे रहता है और इसका वाइंडिंग का कनेक्शन कैसे रहता है, ठीक है। क्लियर है? शुरू करें?
Yes sir.
ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना ऑनलाइन क्लास में? दिक-, ये नहीं कि सर ऑफलाइन क्लास ही अच्छा लग रहा है, ऑनलाइन में बहुत दिक्कत हो रहा है, ऐसा कोई दिक्कत है क्या किसी को? दिक्कत है तो व्हाट्सएप ग्रुप में भी बता सकते हो, ठीक है, क्योंकि अभी मैं हूँ नहीं और सिलेबस नहीं बताऊँगा तो एक दिक्कत हो जाएगा, इसलिए ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ। बल्कि मुझे ये नहीं लगता कि आप लोगों को कोई डिफरेंस लग रहा हो ऑनलाइन और ऑफलाइन में। किसी को कोई दिक्कत है?
No sir.
No sir.
सही है।
ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग अगर core का देखेंगे तो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर एक इमेज दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये आपका 3 phase core होता है, ठीक है। जैसा आप लोग देख सकते हो ये आपका 3 phase core है, ठीक है। तो 3 phase core आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड इमेज से बहुत क्लियरली दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये वाला यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप लोगों को जैसा मैं बताया हूँ सेम वैसा ही है, है ना, कोई डिफरेंस तो है नहीं। आर फेज यहाँ पे वाइंडिंग किए है, वाई फेज यहाँ पे वाइंडिंग किए है और ये बी फेज है, यहाँ पे एस फेज दिया है। ये टेक्स्ट बुक वालों ने आर वाई बी नहीं किया, वो लोग आर एस टी का रिप्रेजेंटेशन लिए हैं, ठीक है। एक फेज को आर, दूसरा फेज को एस, तीसरा फेज को टी लिए है। लेकिन एज पर इंडियन रूल्स हमारा जो सीक्वेंस होता है आर फेज, वाई फेज और बी फेज, ऐसा हम लोग दिखाते हैं। लेकिन ये टेक्स्ट बुक्स जो होते हैं वो अलग अलग टेक्स्ट बुक्स अलग अलग जैसा लिखते हैं, ठीक है। तो लिम्ब ऐसे ही होते हैं, ठीक है। core आपका ऐसा ही रहता है, एक core के एक साइड आपका आर फेज का वाइंडिंग होगा, एक फेज वाई फेज का वाइंडिंग होगा, एक साइड बी फेज का वाइंडिंग होगा, ठीक है। कंस्ट्रक्शन ये वाइंडिंग ऐसा ही होता है। अब आप लोगों को ये डाउट आ रहा होगा कि सर आ, सिंगल phase transformer में दो वाइंडिंग होते हैं, है ना। जैसा आप लोग जब सिंगल phase transformer देखे हो तो आप सबको एक चीज़ ये पता है कि आपका सिंगल phase transformer जो होता है इसमें दो वाइंडिंग होते हैं। एक वाइंडिंग इधर होता है, ठीक है, दूसरा वाइंडिंग इधर होता है, है ना। तो इसको हम लोग प्राइमरी बोल रहे थे, ठीक है, और इसको हम लोग सेकेंडरी बोल रहे थे, है ना। एक वाइंडिंग को प्राइमरी वाइंडिंग बोल रहे थे, दूसरा वाइंडिंग को हम लोग सेकेंडरी वाइंडिंग बोल रहे थे। तो यहाँ पे प्राइमरी कहाँ है, सेकेंडरी कहाँ है। आपको एक चीज़ क्लियर करना है कि जब आप लोग नॉर्मल transformer को जब खोलोगे, प्रैक्टिकल transformer को जब आप ओपन करोगे, तो वहाँ पे आपको एक लिम्ब पे एक वाइंडिंग प्राइमरी वाइंडिंग, दूसरा साइड सेकेंडरी वाइंडिंग नहीं मिलेगा। एक्चुअली बनाते कैसे है कि जैसा आपका ये core है, ठीक है, जैसा आप सिंगल फेज में भी देखिए, जैसा आपका ये सिंगल फेज का core है, ठीक है, सिंगल फेज का core में मान लो मेरा प्राइमरी में 400 टन है और सेकेंडरी में 200 टन है, ठीक है, 400 टन और 200 टन। तो करते क्या है, फ्लक्स बहुत अच्छे से लिंक होने के लिए पहले क्या करते हैं, मान लो सेकेंडरी 200 टन यहाँ, 200 में 100 टन यहाँ पे वाइंड करेंगे, इसमें 100 टन इधर वाइंड करेंगे, उसके बाद बाकी 100 टन इधर वाइंड करेंगे, या ठीक है इधर मालूम मत सोचो, पहले 200 टन वाइंड करेंगे, ठीक है, उसके बाद इसके ऊपर क्या करेंगे, एक इंसुलेशन लगाएँगे। इंसुलेशन मतलब ऐसा एक मटेरियल लगाएँगे जिसमें करंट फ्लो ना करे, ठीक है। तो पहला क्या करेंगे, सेकेंडरी वाइंडिंग वुंड कर देंगे, ठीक है, या प्राइमरी वाइंडिंग वुंड कर देंगे। पहले एक वाइंडिंग को अच्छे से यहाँ पे वुंड करेंगे, उसके ऊपर इसके ऊपर क्या करते हैं, इंसुलेशन डालते हैं, वो कोई भी एक मटेरियल लेते हैं जिसमें कोई करंट फ्लो ना करे, ठीक है। उसके बाद उसके ऊपर क्या करते हैं, प्राइमरी वाइंडिंग रहते हैं, मतलब एक के ऊपर एक रहता है, नीचे सेकेंडरी वाइंडिंग रहेगा, उसके ऊपर प्राइमरी वाइंडिंग रहेगा, और दोनों के बीच में इंसुलेशन रहता है, ठीक है, ठीक है। तो एक साइड ही दोनों वाइंडिंग कर देते हैं ताकि फ्लक्स बहुत अच्छे से लिंक हो। ये मत सोचो कि सर नीचे सेकेंडरी वाइंडिंग किया हूँ, इसके ऊपर इंसुलेशन लगा के प्राइमरी वाइंडिंग किया हूँ, दोनों शॉर्ट सर्किट होंगे क्या? नहीं होंगे। इसलिए नहीं होंगे शॉर्ट सर्किट क्योंकि प्राइमरी वाइंडिंग या सेकेंडरी वाइंडिंग नीचे वुंड करने के बाद पहले क्या करते हैं, आपका ये आयरन का पीस है या आपका ये core है, ठीक है, पहले core के ऊपर अच्छे से इंसुलेशन करते हैं, कोई एक मटेरियल को लपेटते हैं जिसमें करंट फ्लो ना करे, उसके बाद इसके ऊपर प्राइमरी वाइंडिंग करते हैं, उसके बाद फिर से इसके ऊपर एक मटेरियल लपेटते हैं जिसमें करंट ना फ्लो करे, उसके ऊपर सेकेंडरी वाइंडिंग करते हैं। तो एक मटेरियल से एक कंडक्टर और दूसरा प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में इंसुलेशन है, मतलब ऐसा एक मटेरियल है जिसमें करंट ना फ्लो कर रहा हो, तो कभी भी ये दोनों शॉर्ट सर्किट नहीं होंगे। ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है। तो सिंगल फ़ेज़ transformer में क्या हो रहा है, सिंगल फ़ेज़ transformer में एक प्राइमरी है और एक सेकेंडरी है, और ये सिर्फ एक ही फेज ले जाता है, है ना। तो यहाँ पे हमारा ये किसका core है, ये हमारा 3 फ़ेज़ transformer का core है, है ना। तो जब 3 फ़ेज़ transformer का core है तो एक फेज आर फेज होगा, दूसरा फेज वाई फेज होगा, तीसरा फेज बी फेज होगा। तो आर फेज में भी एक प्राइमरी होगा, एक सेकेंडरी होगा, वाई फेज में भी एक प्राइमरी होगा, एक सेकेंडरी होगा, बी फेज में भी एक प्राइमरी होगा या सेकेंडरी होगा। मतलब पूरे हम लोगों को कितने कॉइल्स होंगे 3 फ़ेज़ transformer में, कितने होंगे? आर फेज एक, इस, इस फेज में एक प्राइमरी होगा, एक सेकेंडरी होगा, वाई फेज में प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा, बी फेज में भी प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा। तो पूरा कितने वाइंडिंग होंगे?
Six. Six winding.
छह वाइंडिंग ना। तो करते कैसा है, तो देखिए पहले आर फेज का प्राइमरी को यहाँ पे लपेटेंगे, ठीक है, उसके ऊपर इंसुलेशन डालेंगे, उसके बाद आर फेज का सेकेंडरी को लपेटेंगे।
Yes.
सिमिलरली यहाँ पे वाई फेस का प्राइमरी को डालेंगे, इंसुलेशन लगाएंगे, उसके बाद उसी के ऊपर सेकेंडरी डालेंगे। यहाँ पे बी फेस का प्राइमरी लपेटेंगे, इंसुलेशन डालेंगे, उसके ऊपर सेकेंडरी लपेटेंगे। तो ये एक साइड, ये एक फेज का प्राइमरी सेकेंडरी दोनों रहेंगे। यहाँ पे भी प्राइमरी सेकेंडरी, यहाँ पे भी प्राइमरी सेकेंडरी दोनों रहेंगे, ठीक है। तो इसलिए वहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपका कॉन्सेप्ट क्लियर था कि transformer में ये एक साइड सप्लाई दोगे, दूसरी साइड लोड लोगे। तो 3 phase transformer में हर एक फेज से लोड लेना पड़ेगा और हर एक फेज को सप्लाई देना पड़ेगा। मतलब एक एक फेज में एक प्राइमरी होगा, एक सेकेंडरी होगा, तो कुल मिला के छः होंगे। लेकिन तीन ही लिम्ब में कैसे छः करेंगे? एक ही लिम्ब पे पहले प्राइमरी लपेटेंगे, इंसुलेशन करके सेकेंडरी लपेटेंगे, ऐसा करते हैं, ठीक है। क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है, बस एक मिनट, ठीक है। तो ये आपको अगर core क्लियर हो गया तो आपको मैं कुछ core का डायग्राम दिखाता हूँ। जैसा आप लोग वहाँ पे देखे हो, वहाँ पे आप लोग क्या देखो, दो टाइप का core होते हैं transformer का। एक एक होता है core टाइप, दूसरा होता है शेल टाइप। और आप लोगों को उस समय बताया था core टाइप में क्या होता है, वाइंडिंग के अंदर core रहता है, मतलब वाइंडिंग सराउंड्स दी core बताया था। और शेल टाइप में क्या होता है, core सराउंड्स the winding होता है। ऐसा कुछ बताया था ना, याद आ रहा है कुछ? नहीं याद आ रहा तो देख लो, ठीक है। तो अब आपको एक और इमेज दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो है इसको हम लोग 3 फेज में core टाइप बोल सकते हैं और इसको हम लोग शेल टाइप बोल सकते हैं, है ना। क्योंकि सिंगल फेज में core टाइप उसको बोले थे जिसमें इधर इधर वाइंडिंग हो और दोनों का आउटर साइड वाइंडिंग हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक में आर फेस का वाइंडिंग है, एक में वाई फेस का वाइंडिंग है और एक में बी फेस का वाइंडिंग, मतलब core को वाइंडिंग सराउंड किया है। और यहाँ पे देखोगे तो ये आर फेस का, ये वाई फेस का, ये बी फेस का है, लेकिन बाहर वाइंडिंग नहीं है, क्या है, core है। तो आपको जैसे आप बताया था core टाइप transformer में क्या होगा, core को वाइंडिंग सराउंड करेगा, तो core अंदर है और बाहर वाइंडिंग है। और शेल टाइप transformer में वाइंडिंग को core सराउंड करेगा, अंदर वाइंडिंग है और बाहर आपका core है, ठीक है। तो जैसा वहां पे था core टाइप और शेल टाइप, वैसे ही 3 फेज में भी आपका core टाइप और शेल टाइप रहता है। और ये आपका core टाइप है, ये आपका शेल टाइप है, ठीक है। क्लियर है?
Yes sir.
बाकी सबको?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग अब सीधा वाइंडिंग में जाएँगे। बस इतना जानो बहुत है 3 phase transformers के बारे में। 3 phase transformer में एक एक लिम्ब पे एक एक वाइंडिंग रहता है और एक ही लिम्ब पे प्राइमरी सेकेंडरी दोनों वाइंडिंग किया जाता है, ठीक है। और जिसमें भी कोर टाइप शेल टाइप रहता है, कोर टाइप ऐसा रहता है, शेल टाइप ऐसा रहता है, आपको स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद सबसे पहला वाइंडिंग में जाते हैं। तो अगर 3 फेज वाइंडिंग कैसे कनेक्ट करते हैं, तो आपको मैं बताया था कि आप लोग शायद 75% सिलेबस होने की वजह से ट्रिपल ई में आप लोग 3 फेज कनेक्शंस नहीं देखे हो। 3 फेज वाइंड, 3 फेज सप्लाई को दो तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। एक आप लोग स्टार कनेक्शन कर सकते हैं, ठीक है, और दूसरा आप लोग
डेल्टा।
डेल्टा कनेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार कनेक्शन मतलब क्या होता है, 3 फेज है। 3 फेज मतलब कितने वाइंडिंग होंगे, 3 वाइंडिंग होंगे। एक होगा आर फेज, दूसरा वाई फेज और तीसरा बी फेज। तो स्टार कनेक्शन में क्या करते हैं, आर फेज है ये, ठीक है, आर फेज है, ये आपका वाई फेज है, वाई फेज नहीं दिखेगा, थोड़ा वो ब्लर दिखेगा, ठीक है। ये आपका बी फेज है, ठीक है। 3 फेज में आर फेज, वाई फेज और बी फेज, तीन अलग अलग वाइंडिंग है। स्टार कनेक्शन मतलब क्या होता है, तीनों वाइंडिंग का जो एंडिंग होता है, जैसा कि ये आर फेज का स्टार्टिंग है, एंडिंग है, 1 2, ये वाई फेज का स्टार्टिंग है और एंडिंग है, ये बी फेज का स्टार्टिंग है और एंडिंग है। तीनों वाइंडिंग का एंडिंग को क्या करते हैं, आपस में कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ से क्या करेंगे, न्यूट्रल पॉइंट लेते हैं। तो ऐसा कनेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टार कनेक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो डेल्टा कनेक्शन क्या होता है, एक मिनट, ठीक है। तो डेल्टा कनेक्शन क्या होता है, डेल्टा कनेक्शन में भी 3 वाइंडिंग लोगे, लेकिन तीनों को डेल्टा में कनेक्ट करोगे। डेल्टा में मतलब क्या करोगे, देखो डेल्टा में एक आपका आर फेज होगा, ठीक है, और दूसरा आपका वाई फेज होगा ना, दूसरा आपका वाई फेज होगा और तीसरा आपका बी फ़ेज़ होगा, ठीक है। तो डेल्टा कनेक्शन में क्या करते हैं, आर फ़ेज़, वाई फ़ेज़ और बी फ़ेज़, तीन अलग अलग फ़ेज़ के वाइंडिंग्स को कैसे कनेक्ट करते हैं। ये एक का स्टार्टिंग दूसरे के एंडिंग से, जैसे आर फ़ेज़ का स्टार्टिंग है, आर फ़ेज़ का एंडिंग है, ये वाई फ़ेज़ का, ठीक है, इधर से करो यार, कंफ्यूजन होगा आप लोगों को। ये आर फ़ेज़ का स्टार्टिंग है, आर फ़ेज़ का एंडिंग है, वाई फ़ेज़ का स्टार्टिंग, वाई फ़ेज़ का एंडिंग, बी फ़ेज़ का स्टार्टिंग, बी फ़ेज़ का एंडिंग। तो स्टार्टिंग एंडिंग मतलब दो को आर वाई फ़ेज़ का स्टार्टिंग 1 को कनेक्ट किए, और वाई फ़ेज़ का एंडिंग को बी फ़ेज़ का स्टार्टिंग से, बी फ़ेज़ का एंडिंग को आर फ़ेज़ का स्टार्टिंग से, और यहाँ से हम लोग कनेक्शन लिए। तो इस कनेक्शन को क्या बोलते हैं, डेल्टा कनेक्शन बोलते हैं, ठीक है। स्टार कनेक्शन में क्या होता है, लाइन वोल्टेज जो होता है वो root three times of phase voltage होता है। सो थ्री फ़ेज़ में लाइन वोल्टेज फ़ेज़ वोल्टेज क्या होता है, एक चीज भी आप देख लीजिएगा, शायद आप लोग नहीं सुने हो तो। तो थ्री फ़ेज़ में लाइन वोल्टेज क्या होता है, थ्री फ़ेज़ में अगर आपको लाइन वोल्टेज चाहिए, लाइन वोल्टेज मतलब क्या होता है, दो लाइंस के बीच में या दो फेजेस के बीच में जो वोल्टेज रहता है उसको लाइन वोल्टेज बोलते हैं। अब आप लोग अगर देखोगे तो ये आपका आर फ़ेज़ है, ये आपका वाई फ़ेज़ है, ये आपका बी फ़ेज़ है। लाइन वोल्टेज क्या होता है, दो फेजेस के बीच में, फेज और न्यूट्रल के बीच में नहीं, ठीक है। फेज और न्यूट्रल के बीच में जो वोल्टेज होता है उसको क्या बोलते हैं, फेज वोल्टेज बोलते हैं, ठीक है। तो फेज वोल्टेज जो होता है वो एक फेज और एक न्यूट्रल के बीच का वोल्टेज होता है, ठीक है। तो अब आप लोग बताइए यहाँ पे लाइन वोल्टेज किस किस के बीच में होगा,
आर वाई और वाई बी।
आर वाई के बीच में जो वोल्टेज होगा, आर और वाई के बीच में जो वोल्टेज होगा इसको आप लाइन वोल्टेज बोल सकते हैं, या वाई और बी, वाई बी के बीच में जो वोल्टेज होगा उसको भी लाइन वोल्टेज बोल सकते हैं, या आर और बी के बीच में जो वोल्टेज होगा उसको भी लाइन वोल्टेज बोल सकते हैं। और फेज वोल्टेज क्या होता है, एक फेज और न्यूट्रल, मतलब आर और न्यूट्रल के बीच का वोल्टेज, या वाई और न्यूट्रल के बीच का वोल्टेज, या बी और न्यूट्रल के बीच का वोल्टेज, ठीक है, ठीक है। आर और वाई, आर और बी, वाई और बी, ठीक है। ये फेज वोल्टेज है, इनको V phase, B phase, B phase बोलो। तो स्टार कनेक्शन में क्या होगा, आपका जो लाइन वोल्टेज होगा वो root three times of phase voltage होगा, और लाइन करंट मतलब यहाँ पे करंट को लाइन करंट बोलते हैं और वाइंडिंग के अंदर अंदर का करंट को फेज करंट बोलते हैं। और लाइन करंट क्या होगा, इक्वल टू फेज करंट होगा, ठीक है। वही डेल्टा में देखोगे, डेल्टा में आपके पास न्यूट्रल है नहीं, तो जो आपका लाइन, ये आपका आर फेज है, ये आपका वाई फेज है, ये आपका बी फेज है, आर फ़ेज़ है, वाई फ़ेज़ है, बी फ़ेज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे न्यूट्रल है नहीं, तो सारे सबके सब लाइन वोल्टेज ही है। फ़ेज़ वोल्टेज मतलब क्या ही बोल सकते हो यहाँ पे, इसलिए लाइन वोल्टेज और फ़ेज़ वोल्टेज दोनों सेम ही माना जाता है। लेकिन लाइन करंट और क्या होगा, root three times of phase current होगा, क्योंकि लाइन करंट मतलब यहाँ का करंट होता है, फ़ेज़ करंट मतलब वाइंडिंग के अंदर जो करंट होता है वो आपका फ़ेज़ करंट होता है। तो वाइंडिंग के अंदर का जो करंट है फ़ेज़ करंट होगा, बाहर लाइन के ऊपर जो करंट है वो लाइन करंट होगा। और 3 फ़ेज़ में लाइन करंट जो होता है वो root three times of phase current होता है, लेकिन line voltage phase voltage same होता है, ठीक है। तो ये स्टार में है, स्टार में line voltage is equal to root three times of phase voltage होगा और डेल्टा में line voltage equal to phase voltage होगा। स्टार में line current equal to phase current होगा, तो डेल्टा में line current equal to root three times of phase current होगा, ठीक है। तो ये समझ लीजिए, ये क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
तो अब आपको मैं 3 फ़ेज़ ट्रांसफार्मर्स का कनेक्शन बता दूँगा, ठीक है। 3 फ़ेज़ ट्रांसफार्मर्स का जो अलग अलग कनेक्शंस होते हैं, तो 3 फ़ेज़ ट्रांसफार्मर में हम लोग छह अलग अलग कनेक्शंस कर सकते हैं, छह अलग अलग कनेक्शन। आप सबको पता है प्राइमरी मतलब वो वाइंडिंग होता है जिसको हम लोग सप्लाई देते हैं, सेकेंडरी मतलब वो वाइंडिंग होता है जिसको हम लोड कनेक्ट करते हैं। क्लियर है ना? तो मैं जो भी यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर गंदा किया हूँ वो सब मैं साफ कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको मैं बताया था हर एक फेज का अपना खुद का प्राइमरी सेकेंडरी रहता है। आर फेज का प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा, वाई फेज का प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा, बी फेज का प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा, ठीक है। आर फेज के मतलब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, सारे प्राइमरीज को कनेक्ट करना पड़ेगा आपस में और सारे सेकेंडरीज को आपस में कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। आर फेज का प्राइमरी को, वाई फेज का प्राइमरी को, बी फेज का प्राइमरी को कनेक्ट करना पड़ेगा और एक प्राइमरी बनाना पड़ेगा। आर फेज का सेकेंडरी को, वाई फेज का सेकेंडरी को और बी फेज का सेकेंडरी को आपस में कनेक्ट करके हमको एक सेकेंडरी बनाना पड़ेगा। तो ये कैसे होगा, ठीक है, कैसे कनेक्ट करेंगे, तो वो बहुत ईजी है। तो पहला कनेक्शन जो होगा ये आपका होता है स्टार स्टार कनेक्शन। तो स्टार स्टार कनेक्शन मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखिए, ये आपका आर फेज का प्राइमरी है, ये वाई फेज का प्राइमरी है और ये बी फेज का प्राइमरी है। ये आपका आर फेज का सेकेंडरी है, ये आपका वाई फेज का सेकेंडरी है और ये आपका बी फेज का सेकेंडरी है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, सारे प्राइमरीज को स्टार में कनेक्ट कर रहे हैं और सारे सेकेंडरीज को भी स्टार में कनेक्ट कर रहे हैं। तो ऐसा कनेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टार स्टार कनेक्शन बोलते हैं। ऐसा मतलब ये वाई नहीं होता, ये इलेक्ट्रिकल में स्टार का सिंबल होता है ये वाला, और इलेक्ट्रिकल में डेल्टा का सिंबल ए होता है, ठीक है, और मैथमेटिकल में डेल्टा का सिंबल यही होता है, ठीक है। तो स्टार कनेक्शन, डेल्टा कनेक्शन। तो मैं सारे प्राइमरीज को, आर फेज का प्राइमरी, वाई फेज का प्राइमरी, बी फेज का प्राइमरी को स्टार में कनेक्ट किया हूँ और आर फेज का प्राइमरी सेकेंडरी, वाई फेज का सेकेंडरी, बी फेज का सेकेंडरी को भी स्टार में ही कनेक्ट किया हूँ। तो ये जो transformer होगा, इस transformer को स्टार स्टार transformer बोल सकते हैं, क्योंकि इसका प्राइमरी भी स्टार में लगा हुआ है और इसका सेकेंडरी भी स्टार में लगा हुआ है। ठीक है, कनेक्शन क्लियर है? नहीं तो आप लोग क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो कि ये सच में स्टार है या नहीं है। आप देख सकते हो ये प्राइमरी का वन है, टू है, ये वाई फेस का वन है, टू है, बी फेस का वन है, टू है। तो आप लोग देख सकते हो सबका टू आपस में कनेक्ट कर, यहाँ पे देखो ऐसा लगा हुआ है, ऐसा ऊपर उठाया हूँ मतलब यहाँ पे कनेक्शन नहीं है, ऊपर उठाया मतलब कनेक्शन नहीं है, तो सबको यहाँ पे आपस में कनेक्ट करके न्यूट्रल लिया गया, ठीक है। और यहाँ पे भी सेम है, तो स्टार स्टार बना दोनों साइड,
Yes sir.
सब लोगों को स्टार स्टार लग रहा है ना? आपको मैं बताया था स्टार स्टार मतलब क्या होता है, तीनों आर फेस का एंडिंग, वाई फेस का एंडिंग, बी फेस का एंडिंग आपस में जोड़ के न्यूट्रल निकालना है, है ना। तो आप देख सकते हो आर फेस का एंडिंग, वाई फेस का एंडिंग, बी फेस का एंडिंग, तीनों को आपस में यहाँ पे जोड़ के न्यूट्रल निकाले और आर फेस को ये आउट बाहर लिए, वाई फेस को बाहर लिए, बी फेस को बाहर लिए, तो इधर स्टार बना, इधर भी सेम ही वही होगा, ठीक है। तो प्राइमरी सेकेंडरी को डिफरेंट करने के लिए प्राइमरी वाले को कैपिटल लेटर्स में दिखाते हैं, सेकेंडरी वाले को स्मॉल्स में दिखाते हैं, ठीक है। तो दोनों का स्टार स्टार कनेक्शन दिख रहा है ना सबको, दिख रहा है ना? अरे हो या नहीं हो, स्टार स्टार ओके है ना,
Yes sir दिख रहा है।
Yes sir.
ठीक है। तो अब आप लोगों के देखिए स्टार स्टार कनेक्शन करने से एडवांटेज क्या होगा, ठीक है। तो स्टार स्टार कनेक्शन करने से क्या एडवांटेज होगा ये चीज़ आप लोग देखिएगा। तो सबसे पहला एडवांटेज मैं आपको बताने वाला हूँ, मैं सिर्फ कनेक्शन का एडवांटेज बताऊंगा, कनेक्शन और डिटेल ही नहीं समझाऊंगा, क्योंकि इतना समझने के बाद आप लोग पगला जाओगे, इतना आपको नहीं समझना है, ठीक है। आज आपको ये 3 फेज खत्म करके एक चैप्टर बंद करना है, ठीक है। तो चार पॉइंट्स बताऊंगा हर एक कनेक्शन का और ये खत्म, ठीक है। तो देखिए पहले अगर आप लोग स्टार स्टार देखोगे तो पहले अगर आप लोग स्टार स्टार देखोगे तो स्टार स्टार में क्या होगा, यहाँ पे कनेक्शन आप लोग क्या कर रहे हो, यहाँ पे भी स्टार कनेक्शन कर रहे हो, यहाँ पे भी स्टार कनेक्शन कर रहे हो। मतलब अगर मैं लाइन टू लाइन वोल्टेज देखूंगा, अगर मुझे लाइन टू लाइन वोल्टेज 440 वोल्ट का चाहिए तो लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज कितना होगा, ये दो सौ तीन तीस वोल्ट होगा, क्योंकि आपको पता है कि स्टार में क्या होगा, line voltage is equal to root three times of phase voltage होगा। मतलब फेज वोल्टेज आपका लाइन वोल्टेज से क्या होगा, कम होगा।
समझ रहे हो ना? स्टार कनेक्शन में क्या होगा, फेज वोल्टेज, फेज पे जो वोल्टेज आएगा वो आपका लाइन पे जो वोल्टेज होगा उससे कम वोल्टेज आएगा। मतलब अगर आपको लाइन पे वोल्टेज 415 वोल्ट चाहिए, मान लो लाइन पे मुझे 415 वोल्ट चाहिए, तो मेरा फेज पे अगर 230 वोल्ट भी आ जाएगा तो ऑटोमेटिकली लाइन पे 415 वोल्ट आ जाएगा, क्योंकि मेरा line voltage root three times of phase voltage होता है, ठीक है। तो इसकी वजह से सबसे पहली बात, स्टार स्टार कनेक्शन जो होता है वो small size large voltage transformers में यूज किया जाता है, जहां पे हम लोगों को जो ट्रांसफार्मर्स होगा, हमको छोटा transformer बनाना है लेकिन हाई वोल्टेज transformer बनाना है, ठीक है। स्मॉल साइज और हाई वोल्टेज transformer को बनाना है तो उस transformer में हम लोग क्या करेंगे, स्टार स्टार कनेक्शन करेंगे, क्योंकि हमको अगर आउटपुट में 415 चाहिए तो हमको वाइंडिंग 415 के लिए करने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ 230 वोल्ट के लिए वाइंडिंग बना दो और हर एक फेज में 230 आएगा तो वो लाइन में ऑटोमेटिकली रूट थ्री टाइम्स ज़्यादा होके 415 हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए स्मॉल साइज हाई वोल्टेज के लिए स्टार स्टार कनेक्शन हम लोग यूज़ कर सकते हैं। साथों साथ ये जो स्टार स्टार कनेक्शन होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको लाइन के पास 415 चाहिए तो फेज के पास कितना वोल्टेज आ रहा चाहिए, 230 चाहिए। और आपका वाइंडिंग के, आपको मैं बताया था पहले इंसुलेशन डालते हैं, उसके ऊपर प्राइमरी वाइंडिंग लपेटेंगे, फिर से इंसुलेशन डालेंगे, सेकेंडरी वाइंडिंग लपेटेंगे। और एक चीज़ याद रखिए, इंसुलेशन कितना मोटा डालना है वो डिपेंड होता है कि आपका वाइंडिंग में कितना वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। अगर आपको स्टार स्टार कनेक्शन देखोगे तो आप वाइंडिंग के, वाइंडिंग के पास मतलब फेज वोल्टेज ही होता है, तो वाइंडिंग के पास आपका फेज वोल्टेज कम ही हो रहा है, बल्कि आपको लाइन के पास 415 चाहिए लेकिन वाइंडिंग के पास आपको कितना चाहिए, सिर्फ 230 चाहिए, तो वोल्टेज तो कम ही लग रहा है ना। तो ऑटोमेटिकली आपका जो इंसुलेशन लगेगा, इंसुलेशन आपको क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा या कम लगेगा, क्योंकि इंसुलेशन जो होता है वो वोल्टेज के ऊपर डिपेंड होता है। तो अगर आपको स्टार स्टार कनेक्शन में आउटपुट में 415 चाहिए तो आपको वाइंडिंग के पास फेज वोल्टेज कितना चाहिए, सिर्फ 230 वोल्ट चाहिए। तो आपको इंसुलेशन क्या करना पड़ेगा, 415 के लिए इंसुलेशन करना पड़ेगा, 230 के लिए करना पड़ेगा इंसुलेशन वाइंडिंग के ऊपर, हो या नहीं हो?
230 के लिए।
तो हम लोगों को कम इंसुलेशन करना पड़ेगा, क्योंकि 415 के लिए अगर आप इंसुलेशन करोगे तो ज़्यादा इंसुलेशन करना पड़ेगा, सो 230 के लिए कम इंसुलेशन करना पड़ेगा। तो स्टार स्टार कनेक्शन में जो इंसुलेशन लगेगा वो आपका क्या लगेगा, कम इंसुलेशन लगेगा, ठीक है। तो उसके बाद ठीक है, और ये जो transformer होगा इस पे हम लोगों को जो लोड लगेगा वो हमको बैलेंस लोड लगाना पड़ेगा। बैलेंस लोड मतलब यहाँ पे ये फेज और न्यूट्रल के बीच में ये लोड आपका अगर 10 एम्पियर करंट ले रहा है तो वाई और न्यूट्रल के बीच में जो लोड लगा है वो भी 10 एम्पियर लेना चाहिए। सी और न्यूट्रल के बीच में जो लोड लगा है वो भी 10 एम्पियर लेना चाहिए। मतलब हर एक फेज का जो करंट होना चाहिए, हर एक फेज में लोड जो लगा है वो बराबर करंट खींचना चाहिए transformer से, तभी वो बैलेंस लोड होता है। मान लो आर फेज 20 एम्पियर, आर फेज पे जो लोड लगा है वो 20 एम्पियर ले रहा है, वाई फेज पे जो लोड लगा है वो 10 एम्पियर ले रहा है, और बी फेज पे जो लोड लगा है वो आपका 30 एम्पियर ले रहा है। अलग अलग फेज पे अलग अलग वोल्टेज ले रहा है, तो वो वाइंडिंग प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए एक एक फेज पे जो वोल्टेज होगा वो बैलेंस लोड होना चाहिए, तभी आपका वाई वाई कनेक्शन या स्टार स्टार कनेक्शन अच्छे से काम करेगा, नहीं तो आपका स्टार स्टार कनेक्शन अच्छे से काम नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ क्लियर है star star connection?
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
उसके बाद डेल्टा डेल्टा कनेक्शन देखिए, ये आपका डेल्टा डेल्टा कनेक्शन है। आपको मैं बताया था डेल्टा कनेक्शन मतलब क्या होता है, ये एक वाइंडिंग का स्टार्टिंग, एक वाइंडिंग का एंडिंग, दूसरा वाइंडिंग का स्टार्टिंग में लगना चाहिए। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो, मैं यहाँ पे प्राइमरी को R phase, Y phase, B phase तीनों को प्राइमरी को डेल्टा में कनेक्ट किया हूँ, और R phase, Y phase, B phase तीनों को सेकेंडरी को भी मैं डेल्टा में कनेक्ट किया हूँ। तो आप लोग वेरीफाई करना चाहते हो, ये आर फेज है, ये वाई फेज है, ये बी फेज है, यहाँ पे भी ये आर फेज है, ये वाई फेज है और ये बी फेज है। तो आर फेज का स्टार्टिंग को 1, एंडिंग को 2, वाई फेज का स्टार्टिंग को 1, एंडिंग को 2, बी फेज का स्टार्टिंग को 1, एंडिंग को 2 लिख रहा हूँ, ठीक है। अब आप कनेक्शन चेक कर लो, आर फेज का 2, वाई फेज का 1 से कनेक्ट होना चाहिए, हुआ या नहीं हुआ? आर फेज का 2, वाई फेज का 1 से कनेक्ट हुआ है, ठीक है। और वाई फेज का 2, बी फेज का 1 से कनेक्ट होना चाहिए, हुआ है। और बी फेज का 2, आर फेज का 1 से कनेक्ट होना चाहिए, यहाँ पे कनेक्ट नहीं किया हूँ, यहाँ पे कनेक्ट किया हूँ, यहाँ पे लाके कनेक्ट किया हूँ, ठीक है। उसके बाद हर एक पॉइंट से, यहाँ से एक फेज यहाँ पे जुड़ा है तो यहाँ से एक फेज, यहाँ पे जुड़ा है, यहाँ से एक फेज निकालूंगा तो यहाँ पे मेरा आउटपुट हो गया। तो ये डेल्टा कनेक्शन हुआ या नहीं हुआ? यहाँ पे भी सेम है, जैसा इधर है वैसे इधर है। तो ये आपका डेल्टा कनेक्शन हुआ या नहीं हुआ?
Yes sir.
ठीक है, तो डेल्टा डेल्टा कनेक्शन हुआ है, ठीक है। तो डेल्टा डेल्टा कनेक्शन कहाँ यूज़ करते हैं? आपको पता है कि डेल्टा कनेक्शन में क्या होगा। अगर मुझे आउटपुट में 415 वोल्ट चाहिए, अगर मुझे आउटपुट में 415 चाहिए, मतलब लाइन वोल्टेज मुझे 415 चाहिए, तो वाइंडिंग के ऊपर भी जो वोल्टेज लगेगा फेज वोल्टेज, वो भी कितना लगेगा? 415 ही लगेगा। क्योंकि आपको मैं बताया था कि डेल्टा में लाइन वोल्टेज फेज वोल्टेज दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो ये आपका कहाँ यूज़ किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, अगर मुझे वाइंडिंग को बनाना है तो मुझे वाइंडिंग 230 के लिए नहीं बनाना है। जैसा आपने स्टार में वाइंडिंग को 230 वोल्ट के लिए बनाया हो, यहाँ पे वाइंडिंग आप 230 के लिए नहीं बना सकते, क्योंकि यहाँ पे लाइन में अगर 415 चाहिए तो फेस पे भी आपको 415 ही लगेगा। तो यहाँ पे आपको वाइंडिंग कितना वोल्टेज के लिए करना पड़ेगा? 415 वोल्ट के लिए करना पड़ेगा।
चार सौ पंद्रह।
अगर 415 के लिए वाइंडिंग करोगे तो यहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा के लिए वाइंडिंग कर रहे हो तो इंसुलेशन भी क्या करना पड़ेगा, क्योंकि आपको मैं बताया था कि जो इंसुलेशन लगेगा वाइंडिंग के ऊपर वो किसके ऊपर डिपेंड होता है, आपका वोल्टेज के ऊपर डिपेंड होता है। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे वोल्टेज तो ज़्यादा लगेगा स्टार से कंपेयर, क्योंकि स्टार में भी आउटपुट 415 चाहिए, स्टार स्टार में, डेल्टा डेल्टा में भी आउटपुट आपको 415 चाहिए, लेकिन वहाँ पे फेस के पास 230 ही आ रहा है क्योंकि रूट थ्री टाइम्स कम हो जाता है, लेकिन यहाँ पे फेस के पास भी 415 ही आ रहा है, तो वहाँ पे इंसुलेशन ज़्यादा लग रहा है, कम लग रहा है स्टार स्टार में, तो यहाँ पे इंसुलेशन क्या होगा, ज़्यादा इंसुलेशन लगेगा। क्यों ज़्यादा इंसुलेशन लगेगा? क्योंकि यहाँ पे लाइन के पास और वाइंडिंग मतलब फेस के पास जो वोल्टेज होता है दोनों सेम ही होता है, तो वहाँ पे 230 के लिए इंसुलेशन करोगे तो बहुत है, लेकिन यहाँ पे 415 के लिए करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे line voltage phase voltage same है, तो यहाँ पे इंसुलेशन ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो ये जो transformer होता है, ये जो transformer आपका होता है, ये आप लोग बताइए ये क्या स्मॉल साइज लार्ज वोल्टेज के लिए यूज़ करेंगे या लार्ज साइज लो वोल्टेज के लिए यूज़ करेंगे? जैसा आप पिछली बार देखे हो स्टार स्टार, वो बड़ा साइज जी छोटा साइज बड़ा वोल्टेज के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो अब आप बताइए डेल्टा डेल्टा हम लोग क्या छोटा साइज बड़ा वोल्टेज के लिए यूज़ करेंगे या बड़ा साइज कम वोल्टेज के लिए यूज़ करेंगे? आप लोग कुछ बताओगे है नहीं। तो ये डेल्टा डेल्टा transformer जो होता है ये आपका, इससे अगर transformer बनाओगे और transformer में दोनों से डेल्टा डेल्टा रखोगे तो आपका इसका ये बड़ा साइज बनेगा और ये लो वोल्टेज के लिए बनेगा, ठीक है। तो ये आपका डेल्टा डेल्टा में है। लेकिन डेल्टा डेल्टा में एडवांटेज ये है कि जैसे आपका स्टार स्टार में क्या था, स्टार स्टार में आपको हर एक लोड पे बैलेंस लोड डालना पड़ेगा, मतलब आर फेज में लोड ऐसा डालो कि आर फेज में 10 एम्पियर आए, बी फेज में 10 एम्पियर आए और सी फेज में भी 10 एम्पियर आए। मतलब आपके स्टार स्टार कनेक्शन में आपको हर एक फेज पे लोड को देखना पड़ेगा कि किसी एक फेज पे लोड ज़्यादा तो नहीं हो रहा है, क्योंकि आपको हर एक फेज पे वो लोड को क्या सेम रखना पड़ेगा ताकि हर एक फेज पे करंट सेम आए। लेकिन डेल्टा डेल्टा में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, कितना भी लोड डालो, आर फेज में ज़्यादा डालो, वाई फेज में कम डालो, बी फेज में कुछ मत डालो लोड, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यहाँ पे अगर अनबैलेंस्ड लोड है, अनबैलेंस्ड लोड मतलब सारे फेज में लोड सेम नहीं है, मतलब हर एक फेज सेम करंट नहीं खींच रहा है, तब भी ये transformer काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा इस transformer से, ठीक है। क्लियर है?
Yes sir.
बाकी लोग बोल क्यों नहीं रहे भाई? बेचारा एक ही बोल रहा है, उसको ड्यूटी दी हो क्या?
Yes sir.
Yes sir.
और दूसरे को भी ड्यूटी दी हो, यही दोनों बोलते हैं, और कोई ड्यूटी लिए हो क्या बोलने का?
ठीक है। तो उसके बाद आपका और क्या क्या कनेक्शन है, इसके बाद आपका स्टार डेल्टा है, डेल्टा स्टार है, स्कॉट ओपन डेल्टा है और स्टार कनेक्शन है, ठीक है। आज आप लोग सुनने के मूड में नहीं हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बंद कर रहा हूँ, बाकी जो चार कनेक्शन बचा है वो अगले क्लास में पढ़ के उसके बाद हम लोग कल वाले क्लास में अगला चैप्टर शुरू करेंगे, ठीक है।